ओके, लड़के से मैं बहुत प्यार करती हूँ, मेरा बॉयफ्रेंड है, मुझे उसके साथ ही रहना है, उस पर कोई डाउट नहीं मेरे दिमाग में। बट हुआ ये है कि मैं एक दूसरे लड़के से बात करती थी, उसके बाद मैंने उसको झूठ बोला और उसने शायद उसको पता चल गया, मेरा जो बॉयफ्रेंड है उसको, ठीक है। तो मैंने उस लड़के से बात करना ख़त्म कर दिया है, बिल्कुल कॉन्टैक्ट तोड़ दिया, सब कुछ ख़त्म। लेकिन मैं एक उसके मन में जो एक डाउट क्रिएट हो गया होगा, उसको कैसे मनाऊं बेसिकली वापस कि भैया मैं तुम्हारी ही हूँ 100% लाला लल्ला। तो पहली चीज़ तो यहाँ पे बात करें cheating. यहाँ पे मुझे पता नहीं आता नेचर ऑफ your talks क्या था। Let's be very very clear, मैं ये नहीं कह सकता cheating है या नहीं है, क्योंकि अगर आप सेक्सुअल टॉक्स कर रहे थे किसी से, सेक्स टेक्स्ट थी, फोटोज़ भेज रहे थे या फिर जोक्स थे सेक्सुअल, तो इन अ वे cheating है वो। हो सकता है फिजिकल cheating ना हो, बट इमोशनली आप चीट कर रहे हो और थॉट में उस इंसान से कम्युनिकेशन करके उन थॉट्स की आप cheating कर रहे हो, क्योंकि आप थॉट्स जो कम्युनिकेट कर रहे हो वो भी काइंड ऑफ एक्शंस को रिप्रेजेंट करते हैं जो आप उनके साथ करना चाहोगे। तो अगर सेक्सुअल इन नेचर थे, रोमांटिक इन नेचर थे, तो भाई that is cheating, ठीक है। सो I don't know तुम्हारे थॉट्स क्या थे, किस लेवल पे तुम उस लड़के से बातें कर रही थी। पहली चीज़ तो ये क्लियर कर देते हैं, जो 100% हमें पता है जो आपने किया वो है झूठ। cheating और झूठ दोनों ही बहुत ही ऊपर आते हैं relationship में, जो कि एक बार टूट गए, यानी कि अगर एक बार आपने झूठ बोल दिया और वो पकड़ा गया तो ट्रस्ट की धज्जियाँ उड़ जाती हैं। सिमिलरली विद cheating, और ट्रस्ट बिल्ड करना वन ऑफ the hardest चीज़ होती है। ऑन the contrary मुझे लगता है बहुत रिलेशनशिप्स में बहुत टाइम लगता है लोगों को वो ट्रस्ट बिल्ड करने में, जहाँ अगर let's say वो ब्रेकअप नहीं कर लेते उसके बाद तो वो कहते हैं चलो ठीक है एक चांस और दूंगा, लेकिन फिर वो इंसान बहुत टाइम तक डाउट करता रहेगा, विश्वास नहीं करेगा आपका, relationship बहुत इन्वेजिव हो जाती है इसकी वजह से। इंसान आपसे बहुत सारी चीज़ें कहता रहता है, किससे बात कर रही हो, टेक्स्ट भेजो मुझे, इससे बात मत करो, अब तुम किसी लड़के से बात ही नहीं करोगी, because आपने एक डर बैठा दिया उसके दिमाग में, जो कि एक राइटफुल डर है, बट वो बहुत एक्सट्रीम्स में चला जाता है क्योंकि वो पुश हो गया है और उसमें रिलेशनशिप्स की लग ही जाते हैं ऑलमोस्ट, क्योंकि वापस आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते लड़का नॉर्मल हो जाए और बहुत ही समझदार हो जाए और वो कहे चलो ठीक है एक बार हुआ, तुम जैसे ज़िंदगी जी रही थी अब एग्जैक्टली वापस वैसे जीने लग जाओ, बहुत समझदार लड़का हूँ मैं। सिचुएशंस में नहीं होता। कि relationship के साथ एक चीज़ क्या होती है, हम जो रियलाइज़ नहीं करते, बहुत सारे लोग जो इन चीज़ों पर बातें भी नहीं करते। हम बात करते हैं relationship में पिकअप आर्टिस्ट जो चल रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें होती है, लड़की कैसे पटाएं, relationship में कैसे घुसें, लड़की को कैसे खुश रखें, लड़की को कैसे चार्म करें, हम लड़की के जैसे 5 तरीके, हम कैसे डेट पे लेके जाएं, हम कैसे सिचुएशन पे लड़कियों से मिलें, ये सब तो हमें सिखा दिया जाता है। रिलेशनशिप्स क्या होती हैं इसका ट्रू नेचर कभी किसी को सिखाया नहीं जाता, वो हमें तब खुद नेचुरली सीखने को मिलता है जब हम relationship में घुस जाते हैं और 6 महीने का हनीमून पीरियड निकल जाता है, सारे मज़े खत्म हो जाते हैं और फिर एक relationship relationship बन जाती है। एक साल बाद relationship आप रियलाइज़ करते हो ये इंसान जिसके साथ आप रह रहे थे, जिसके साथ आप एक टाइम पे girlfriend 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 boyfriend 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 कर रहे थे, बड़े एक्साइटेड थे, अब वो चीज़ खत्म हो चुकी है। अब ये एक इंसान है जिसके साथ आप कमिटेड हो, सारे excitement मिल गई क्योंकि आप एक साल से उसे डेली देख रहे हो या फिर डेली उससे बातें कर रहे हो। सबसे ज़्यादा greatest amount of time percentage में अगर देखा जाए तो आपने उस इंसान के साथ स्पेंड किया है, तो आप एक चीज़ बहुत नेचुरली होगी, आप यूज टू हो जाओगे।
कंप्लीटली यूज टू हो गए हो। दूसरी चीज़ जो नेचुरली हुई, excitement खत्म हो गई, कंप्लीटली खत्म हो गई। अब ये एक relationship है प्लस एक इंसान जो कि बहुत ज़्यादा आपकी ज़िंदगी में अवेलेबल और प्रेजेंट है, ठीक है। इसलिए एक साल बाद क्या होता है, ऑपोजिट रिएक्शन होने लग जाता है लोगों के मन में कि जो चीज़ आपकी लाइफ में नहीं है आपके पास, उसकी प्रेशियसनेस वापस बढ़ जाती है। तो एक टाइम पे जो इंसान relationship में है वो वापस सिंगल होना मिस करने लग जाता है। वो फीलिंग जो होती है ना, not necessarily कि वो ब्रेकअप करना चाहता है, एक फ़र्क समझना यहाँ पे, ये मैं नहीं कह रहा हूँ कि वो इंसान को ब्रेकअप करने का मन है, वो सिंगल होना चाहता है। वो जो फीलिंग होती है सिंगल होने की, वो सिंगल लाइफ जो थी, जब हम फ्री थे, हम बात कर रहे थे किसी से भी, हमें चार कोई किसी का मैसेज आया, हमें ज़िंदगी में कभी कुछ डिलीट नहीं करना पड़ता था, हमें कभी सोचना नहीं पड़ता था किसी को रिप्लाई करने से। लड़का हो चाहे लड़की हो, दोनों के दिमाग में आता है। अपने दोस्तों के साथ बैठे हो, तुम बियर मार रहे हो, कुछ नहीं जोक मार रहे हो, अपने ऑफिस में किसी के साथ फ्लर्ट कर रहे हो, तुम्हारी वो लड़की, तुम्हारी एक्स, तुम्हारे ऑफिस में कोई नई लड़की है, तुम्हारे कॉलेज में कोई लड़की है, तुम आराम से बात कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। वो सारी चीज़ें सडनली वापस आ रही हैं तुम्हारी ज़िंदगी में। Monogamy is the hardest thing, one of the hardest things, not the hardest, जो कि एक इंसान को करनी है मेंटेन। तो अब एक साल बाद क्या होता है, 1.5 साल बाद क्या होता है, आप वो चीज़, अगर आपके अंदर वो मैच्योरिटी नहीं थी relationship में घुसने की और relationship को मेंटेन और सस्टेन करने की, तो आप वापस उन एक्शंस में जाने लग जाते हो सबकॉन्शियसली जब आप सिंगल नहीं थे, क्योंकि वो excitement धीरे धीरे बाहर आने लग गई, धीरे धीरे आपको मन करने लग गया, धीरे धीरे अब आप, हमारा mind at all times searches for newness, new things. Obviously यार, तभी हम नई मूवी देखना चाहते हैं, हम अपनी लाइफ को और excitement में क्यों घुसाते हैं कि भाई कुछ भी नया क्या है, नई चीज़ क्या है। सेम चीज़ अगर तुम्हें ज़िंदगी भर करने को बोल दिया तुम नहीं कर सकते। relationship काइंड ऑफ एक साल बाद बहुत लोगों की लाइफ में मोनोटोनस हो जाती है, उसमें कुछ नया नहीं हो रहा, वो बोरिंग हो गई है। ऑन the contrary, जितना एफर्ट जो लोग स्टार्टिंग में पुट कर रहे थे relationship में, वो करना खत्म कर चुके हैं, वो यूज टू हो गए एक दूसरे से। On the contrary, not on the contrary, on top of it, chances are लोग और two people are taking each other for granted. तो ये बहुत ही ईजी होता है कि आप किसी से बात करने लग जाओ, क्योंकि आपके अराउंड तो बहुत सारे खच्चर लोग बैठे ही हैं। दुनिया में दो चीज़ों की कमी नहीं है, एक चार कौड़ी के लोगों की और दूसरा लोगों की। पॉपुलेशन की वजह से लोग बहुत ज़्यादा हैं और उस पॉपुलेशन की वजह से, क्योंकि इतने ज़्यादा पॉपुलेशन है, आपको उसमें परसेंटेज है जिनका कोई ईमान धर्म नहीं है। चाहे आप शादीशुदा हो, चाहे आपकी गर्लफ्रेंड हो, चाहे कुछ भी, आप किसी लेवल का relationship चल रहा हो आपका, आप पे लाइन मारना नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि उनको चाहिए भैया हमें सेक्स मिल जाए, कुल मिला के। तो आप बात करने लग गया किसी से, वो इंसान आपको ईजिली फैसिलिटेट कर रहा है, क्योंकि वो इंसान आपको स्पेस दे रहा है कि अरे तुम ऐसे मुझसे बात करो तुम्हारे बॉयफ्रेंड को पता ना चले। ये करते हैं लड़के, लड़कियां भी करती हैं। अगर कोई लड़का चीट कर रहा है अपनी गर्लफ्रेंड पे और वो तीसरी लड़की से बातें कर रहा है, तो कई बार सिचुएशन में क्या होता है, लड़का लिख देता है लड़की उसे टेक्स्ट कर रहा है, सुनो मेरी गर्लफ्रेंड है रूम में, तो लड़की सडनली टेक्स्ट करना बंद कर देगी, उसको कॉल नहीं करेगी। या लड़का बताएगा मैं इतने टाइम से इतने बजे फ्री हूँ, तब मुझे कॉल करना। सिमिलरली लड़कियाँ ये काम करती हैं, मेरा बॉयफ्रेंड जो है वो इस टाइम पे कॉलेज में होगा, ऑफिस में होगा, या पति मेरा इस टाइम पे यहाँ पे होगा, वहाँ होगा, और तब तुमसे बातें करने का इंसान टाइम निकाल रहा है। बहुत बार यही बात आती है कि आपकी मोटिवेशन क्या है।
आप हो सकता है सिर्फ मज़े के लिए कर रहे हो, आपको फ्लर्ट करना है, आपको कोई एक नया इंसान, the thing is newness, that's the thing. हम उस excitement में फंसे हैं, वो एक नई चीज़ है, एक नया लड़का हमसे फाइनली 1.5 साल बाद कोई लड़का हमसे फ्लर्ट कर रहा है, मुझे वो ऑप्शन मिल रहा है, वो प्रेशियसनेस मुझे कोई दे रहा है, वो इंपॉर्टेंस मुझे दे रहा है, वो फ्लर्टेशियस कमेंट्स आ रहे हैं, वो फोटोज में मेरे ऐसे कॉम्प्लीमेंट्स आ रहे हैं जो कि 1.5 साल में ख़त्म हो गए थे, क्योंकि हम इतना यूज्ड हो गए कि वो जो अगर मेरा पति या मेरा बॉयफ्रेंड बोल भी रहा है तो उतना मन मज़ा नहीं आ रहा। ये चीज़ को आपको एड्रेस करना है relationship में। इसलिए आपको ये समझना है कि दो चीज़ें होती हैं। एक होता है जब आप relationship में आओ कि आप एक नए लेवल पे मूव कर गए हो अपनी लाइफ के, आप एक नए स्टेज में जा रहे हो, you are committing yourself to a person, which means you have to now say no to a lot of things जिनका हो सकता है आपका मन बहुत ज़्यादा करे करने का। ये एक रिक्वायरमेंट होती है relationship की फॉर बोथ पार्टनर्स। अगर हो सकता है आप बहुत बड़े हीरो, आपसे 4 सेकंड में लड़कियां सेट हो जाएं, तो तुम समझो तुम्हारे लिए उतना ही हार्ड होगा एक कमिटेड relationship में रहना, क्योंकि तुम्हारे अराउंड तुम देख रहे हो, तुम कह रहे हो यार इनको तो मैं आराम से चार्म कर सकता हूँ, लेकिन तुम अब नहीं कर सकते। तो सोचो तुम डेली नो कह रहे हो अपने आप को और घर जा रहे हो और उस इंसान के साथ हो, और हो सकता है तुम काइंड ऑफ सेक्सुअली इतना ज़्यादा अट्रैक्टेड ना हो उस इंसान में, क्योंकि तुम एक साल से डेली सेक्स कर रहे हो, तो वो सेक्स इतना कूल नहीं है, लेकिन तुम्हारे दिमाग में जो तुम सोचते हो sex with other people, new people, वो इतना एक्साइटिंग है क्योंकि वो फैंटेसी बेस्ड है, वो आपके दिमाग में इमेजिनेशन से आ रहा है। आप देख रहे हो अबे यार ये, अबे यार वो, बहुत लोग मैरिड लोग, कमिटेड लोग ये सब चीज़ें सोचते हैं। तो आपको ये सब चीज़ें समझनी है, ये सब चीज़ें कंसिडर करनी है कि सेल्फ कंट्रोल का रोल क्या है। Secondly, the laws of relationship apply करते हैं आप पे। cheating बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग लोगों को इसलिए भी लगती है, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, क्योंकि एक बहुत फॉरबिडन चीज़ है, एक सिन है, तो हमें सिंफुल चीज़ें करना बहुत पसंद होती हैं, एक अलग ही फक्ड अप मज़ा है उसमें, एक वियर्ड वाला मज़ा है, तो इसलिए लोग cheating की तरफ ग्रेविटेट करते हैं। बट हो सकता है आप नेसेसरली cheating करने का आपका कोई इंटेंशन ना हो, आप सिर्फ टेस्ट लेना चाहते हो, बड़ा सेफ तरह का टेस्ट। सेफ मतलब कि मेरी relationship तो टूटी नहीं क्योंकि मैंने सिर्फ टेक्सटिंग करी, और तुम अब यही बहाना अपने लौंडे को दे रही हो कि मैंने तो बस टेक्सटिंग करी, cheating थोड़ी करी। बहुत लड़कियां ये बोलती हैं, बहुत लड़के भी ये बोलते हैं जब cheating हो जाए, अरे मैं तो बस बात कर रहा था। नहीं दोस्त, दिमाग में तो तुम फुल इन थे, ठीक है, तुमने बस इतना, क्योंकि तुम्हारे अंदर काइंड ऑफ सेल्फ कंट्रोल था कि तुमने कहा मैं इसको एक्शन में तब्दील नहीं होने दूंगा, लेकिन जितना जो चीज़ अलाउ करता हूँ मैं अपने आप को 15-20%, इसमें मैं फुल ऑन 100% मजे लेने वाला हूँ। तो तुमने बातें तो फुल ऑन करी, चटपटी बिल्कुल वहाँ वहाँ तक गए तुम जहाँ जहाँ तक जाना चाहते थे, तुमने उसको छोड़ा नहीं 1% भी। अगर तुम्हें मज़ा लग रहा हो कि छोड़ दें उसको, तुमने ना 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 पूरा ही लेंगे। सिमिलरली विद you, तो आपको ये समझना है कि आप इस चीज़ में अगर आप कह रहे हो बहानेबाजी या अपने आप को एक्सक्यूजेबल इसको कह सकते हो कि ये एक्ट है कि मैंने सिर्फ टेक्सटिंग करी, cheating नहीं, नहीं दोस्त, 40% से फर्क नहीं पड़ता, 1% भी cheating है। इसका सोल्यूशन क्या है?
एक मच्योर सोल्यूशन देने वाला हूँ, ठीक है। आपको ये एड्रेस करना है कि क्या एस्पेक्ट है आपकी लाइफ में जिनकी वजह से आपने ये स्टेप लिए, क्या था उस नए लड़के में जो कि आप सीख कर रहे थे, जिसकी वजह से आप उससे बात करते रहे, जिसकी वजह से आप इस चीज़ के अंदर इतना आगे चले गए। ये लड़के हो चाहे लड़की हो, दोनों में से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप relationship में हो, मैं कहूँगा ये वीडियो दोनों आप लोग साथ में देखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है हम दोनों के लिए, आप दोनों के लिए डिस्कस करना कि आपकी relationship में, क्योंकि ये टाइम हम सबकी ज़िंदगी में आता है, सबकी ज़िंदगी में आता है। और ये मैं नहीं चाहूँगा आप ऐसे डिस्कवर करके पाओ जिससे आपकी relationship तबाह हो जाए। मैं चाहूँगा कि आप relationship में एक दूसरे से डिस्कस करके चीज़ सॉल्व करो और अपनी वो relationship की excitement, वो जो भी चीज़ें हैं जो कि आपको किसी तीसरे से गलती से छुप के सीख करनी पड़ी, आप एक दूसरे में पालो, क्योंकि आप दोनों ही एक रीज़न है साथ में हो, क्योंकि आपको एक टाइम पे जो चाहिए था वो मिला दूसरे के साथ, इसलिए तो आप relationship में आए, ठीक है। तो सोल्यूशंस का ये है, सिंपली जो भी चीज़ें लैक कर रहे थे, जो भी इस इंसान के साथ तुमने बात करी, जो भी हो सकता है तुम्हारे अंदर बात करने का मन करता है, जो भी इनएक्विटीज़ हैं, जो भी चीज़ें इनएडिक्वेसीज हैं जो relationship में फील हो रही हैं आपको, उनको बहुत ही धीरे धीरे अपने पार्टनर के सामने एक बहुत ही पोलाइट कंस्ट्रक्टिव मैनर में डिस्कस करना स्टार्ट करो। हो सकता है वो सेक्सुअल हो इन नेचर, let's say आपकी लाइफ में सेक्सुअल relationship आपकी मोनोटोनस हो गई है, जिसके कारण आप अब सडनली इन सब चीज़ों में दिमाग जा रहा है। आपको कोई अगर 5% भी अटेंशन दे दे रहा है तो वो आपको 50% में दिमाग में लग रही है, आप उसकी इंपॉर्टेंस इतना रख दे रहे हो कि आप सक ही नहीं हो जाते उस चीज़ में। You get sucked in into that fucking thing and आपको पता भी नहीं, आउट ऑफ कंट्रोल जाके आप टेक्सटिंग करोगे किसी इंसान से जो आपने सोचा भी नहीं था अपनी ज़िंदगी में करोगे। तो आपको ये देखना है ये नीड क्या थी जिसकी वजह से उसने इतना ईजिली आपने रिक्रूट कर लिया, जो कि आप एक साल में relationship में थे तब आपने नहीं किया। तो आपको वो चीज़ कन्वर्ट करके आपको पहले तो ये एड्रेस करना है कि हाँ यार ये कुछ चीज़ें हैं, मेरे मन में ख्याल आते हैं, मुझे दूसरों की अटेंशन पसंद है। बहुत ऑनेस्ट रहो अपने आप से, जज करने की ज़रूरत नहीं है, ये चीज़ अपने दिमाग में कर सकते हो। तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं अपने 100 लोगों को बताने की या अपने इंस्टाग्राम पे पोस्ट करने की कि मैं ये सोचती हूँ कि मुझे बहुत सारे लड़कों की अप्रूवल चाहिए, फिर बहुत सारे लड़कों के सेक्सुअल कॉम्प्लीमेंट्स चाहिए। तुम्हें अगर मन में चाहिए तो ये पहले एक्सेप्ट करो, तुम एक ह्यूमन बीइंग हो, तुम एक सेक्सुअल बीइंग हो, it's all right. Similarly लड़के, let's say तुम्हें आजकल एक साल हो गया, 2 साल हो गया, तुम्हारे अंदर बहुत सेक्सुअल थॉट्स आ रहे हैं, तो तुम क्या करो, बैठ के पॉर्न देख रहे हो। बहुत बड़ी चांसेस है तुम बैठ के पॉर्न देख रहे हो, तुम इंस्टाग्राम में लड़कियों की फोटो देख देख के चुपके से मैस्टरबेट करने लग गए हो, ये सब कर रहे हो, क्योंकि तुम्हें अपनी जो वुमन है, तुम्हारी जो वाइफ है, तुम्हारी जो गर्लफ्रेंड है, उसमें वो चीज़ मिल नहीं रही। इवन तो वो बहुत सेक्सी लगती है तुम्हें, तुम डिनाई नहीं करोगे, बहुत सुंदर लगती है, बट दूसरी सुंदर इंसान अब वो एम्पलीफाई हो गया है, वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगती है क्योंकि वो मिल नहीं सकता, फॉरबिडन फ्रूट, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ों को पहले तुम्हें एक्सेप्ट करना है कि हम दोनों की ज़िंदगी में हो रहा है। दूसरी चीज़ में ये अंडरस्टैंड करना है, इसका इंप्लीकेशन बहुत डेंजरस हो सकता है कि गलती से भी अगर ये एक्शन में कन्वर्ट हो गया तो तुम लोग अपनी जो अच्छी खासी चीज़ तुमने बना रखी है इतनी लंबी relationship है उसको तबाह कर लोगे, तबाह कर लोगे कंप्लीटली, और तुम्हें तबाह नहीं करना, ठीक है। तो तुम्हें किसी ना किसी तरह से एक्सेप्टिंग होना है एक दूसरे की, चाहे कितनी भी फक्ड अप फैंटेसी हो, कितनी भी कहीं भी दिमाग जा रहा हो, तुम्हें एक्सेप्टिंग होना है कि ये मेरे पार्टनर के सेक्सुअल थॉट्स हैं।
तुम दोनों शादीशुदा हो दोस्त, एक दूसरे को नहीं बताओगे तो किसको बताओगे? पपीते को बताओगे क्या किसी? और अगर सोचो तुम्हारा पार्टनर सुनने की वो चीज़ें रखें जो तुम पॉर्न में सर्च कर रहे हो, सोचो अगर तुम्हारी वाइफ या तुम्हारी गर्लफ्रेंड को माइंड ना करे, कहे बताओ और क्या देखते हो मुझे दिखाओ, और बिल्कुल जजमेंट नहीं, ऑन the contrary कहे हाई फाइव, हाई फाइव तो ना दे, बट कोई तरह का लांछन ना लगाए, कोई तरह का वो ना हो कि तुम ये हो तुम वो हो। सिमिलरली अगर तुम्हारे अंदर ये क्षमता है दोस्त कि तुम अपनी वाइफ के सेक्सुअल थॉट्स को सुन पाओ, शेयर कर पाओ और उसमें उसको जज ना करो, तुम उस पर वो ना कहो कि तुम्हारे मन में ये आ गया, तुमने ये सोच लिया, ये तो cheating हो गई, या तो ये तो लॉयल्टी बाहर जा रहा है, ये तो शादी के उसके जा रहा है, तुम गंदे वर्ड्स यूज़ करने लग जाओ उसकी तरफ कि मैं तो तुम्हें अब ऐसे देखता हूँ, तुम स्लट हो, या फिर जो बहुत जल्दी लड़के कूद जाते हैं। कोई ज़रूरत नहीं है दोस्त, एक सेक्सुअल बीइंग है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, वो तुम्हें इसलिए बता रहा है तुम्हारा पार्टनर क्योंकि वो चाहता है कि तुम उसके साथ रहो, वो चीज़ वो तुम्हारे साथ शेयर करना चाहता है। समझ रहे हो? ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इसका कि ट्रस्ट कि मैं तुम्हें बता सकता हूं, और it is because of the trust कि मैं तुम्हारे साथ ये शेयर करना चाहता हूं। You are the partner I have chosen. कोई भी हो, चाहे लड़का लड़की, एक दूसरे से अगर कहो you are the partner I have chosen to be with and this is something I feel, instead of acting on it, instead of doing something, मैं ये नहीं करने वाला, मैं कंस्ट्रक्टिव चॉइस लूंगा, मैं तुम्हें बताऊंगा। तो जो भी लड़की जिसने मुझे लिखा है, अगर तुम्हारा बॉयफ्रेंड, उसको इस वीडियो को दिखाओ, साथ में बैठे देखो, और दोस्त कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लड़की मुझे लिख के यही कहना चाह रही है कि भाई मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, मैं तुम्हारी ही हूँ, हो सकता है उससे गलती हो गई हो, तुम लोग के बीच में कम्युनिकेशन की प्रॉब्लम है, ठीक है, हो सकता है ओवर the time तुम लोग की relationship लॉन्ग हो, लंबी हो, तुम लोगों ने काइंड ऑफ कम्युनिकेशन छूट गया, वो जो excitement थी स्टार्टिंग में relationship की जिसकी वजह से तुम दोनों चिपके रहते थे एक दूसरे से, वो चीज़ चली गई है, और वो सबके साथ होता है। ये सबसे डेंजरस चीज़ है मोनोगमस रिलेशनशिप्स में। बहुत ज़्यादा रिलेशनशिप्स क्योंकि बात नहीं होती, ओवर the time 2 साल 3 साल बाद से ब्रेकअप हो जाते हैं लोगों के, शादियाँ टूट जाती हैं, डिवोर्स रेट देखो कितने हाई हैं। क्या रीज़न है? क्योंकि हम एक दूसरे को कोई रीज़न ही नहीं दे रहे एक दूसरे से वापस सेक्सुअली कनेक्ट होने का, even emotionally and romantically connect होने का। दूसरा पॉइंट इसलिए यही आता है, अगर तुम इमोशनली और रोमांटिकली अगर तुम फील करो, इसके कारण तुमने किसी दूसरे से बात करना स्टार्ट कर दिया, तो यहाँ एक डेंजरस जगह है ये। तुम्हें ये चीज़ तो बिल्कुल सोचनी पड़ेगी कि क्या रीज़न था मैं जिस लड़के से बातें कर रही थी, ये सिर्फ excitement था, सेक्सुअल excitement, या फिर ये इमोशनल मुझे काइंड ऑफ भरना पड़ रहा है एक नीड, क्योंकि मुझे अपने हस्बैंड से नहीं मिल रही, अपने एक वाइफ को या एक गर्लफ्रेंड को अपने बॉयफ्रेंड से नहीं मिल रही। तो हो सकता है आपकी ज़िंदगी में वो बिजी हुए हों, हो गए हों, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं इसके रीज़न कि आपका जो बंदा है हो सकता है वो किसी चीज़ में बिजी हो सकता है, ऑफिस में बिजी हो सकता है, काम में बहुत बिजी हो, उस चक्कर में 6 महीने हो गए हैं, 1 साल हो गया, वो रोमांटिसिज्म, वो पैशन चला गया है। हो सकता है लड़की ये काम कर रही हो, वो चीज़ में बिजी हो और आप काइंड ऑफ डिसकनेक्ट फील करने लग गए हो। दूसरा रीज़न ये हो सकता है इसका कि वो आप genuinely you have fallen out of love, you really have, and it's not a bad thing. Also understand, just because you have fallen out of love doesn't mean you should break up.
इसका कोई मतलब नहीं है। ये मत समझना, because you can get the love back. अगर आपको किसी इंसान के साथ हो जो कहो I don't love him any more, but यार ये मेरे साथ बहुत अच्छा है, मेरे को खुश रखता है, मुझे प्यार करता है, मेरा ख्याल रखता है और उसके साथ मैं खुश हूँ, हम लोग की सेटिंग बहुत बढ़िया बैठती है मेंटली, लेकिन अब फीलिंग नहीं आ रही। इसका मतलब ये नहीं कि अब टाइम आ गया इस relationship को कट कर दो, दूसरा लड़का ढूंढना स्टार्ट करो या दूसरी लड़की ढूंढना, ना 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 ना। ये सारी चीज़ें इतनी इंपॉर्टेंट हैं, बहुत मुश्किल है मिलना। तुम्हारे हुआ क्या है, जो ट्रेल है ना लंबी सी, उसके बीच में कहीं कुछ हुआ जिसकी वजह से तुम लोग की कनेक्शन टूट गया, और ये आउटकम है उसकी वजह से इतने टाइम से, क्योंकि तुमने उसको रिकनेक्ट नहीं किया। प्लम्बिंग में जैसे पाइप टूट जाता है ना बेंचो नल का, उसको फिक्स नहीं किया तो कहो पानी पूरी टंकी खाली हो गई है। ये है टंकी खाली हो गई, इसका मतलब ये नहीं वापस नहीं भर सकते उसको। तुम्हें फिक्स करना है जो चीज़ टूटी थी जिस वजह से वो लीक हुआ, और उसमें तुम्हें समझना है, दूसरे से बात करना, वापस रिकनेक्ट करना है कि क्या हुआ होगा, हम दोनों का प्यार जो खत्म हो गया, वापस जाते हैं। It's a conversation, it's a discussion जिसमें हो सकता है आपको कुछ दिन लगें, घंटे लगे बात करने में, लेकिन again you have to be open to listening to your partner. बिना जज किए सुनो, मेरी गलती कहाँ हुई। You have to be willing to accept where your fault is. जहाँ पे तुम्हारा ट्रीटमेंट बदला हो, हो सकता है तुम बिजी हो गए, हो सकता है तुम एक्चुअल में ध्यान ही नहीं देते, हो सकता है तुम एक्चुअल में इग्नोरेंट बन गए हो। कई लड़के क्या करने लग जाते हैं, शादी हो गई 2-3 साल बाद उसके बाद बैठ के बातें करने लग जाते हैं दूसरी लड़कियों के बारे में, अरे यार ये कितनी सुंदर लड़की है, अरे ये कितनी सुंदर लड़की है, अरे ये एक्ट्रेस कितनी सुंदर है, और तुम धीरे धीरे अपने पार्टनर को चोट पहुंचा रहे हो। बहुत लौंडे करते हैं ये, क्योंकि उनको लगता है अरे हम तो कूल हैं, हम तो कूल हैं। भाई किसी की गर्लफ्रेंड, किसी की वाइफ अगर कहे भी ना तुम्हारे ओपन हो, तुम बोलो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उससे फर्क पड़ता है, लड़की को बहुत फर्क पड़ता है इस चीज़ का। आपको वो प्रेशियस फीलिंग उनको देनी पड़ेगी, करानी पड़ेगी। बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। तो अगर कोई इंसान आपको बता रहा है सुनो, आपको लगता है ये नहीं कि मैंने क्या किया, तो ना डिफेंसिव मत हो जाओ। बहुत बड़ी टेंडेंसी कि आप डिफेंसिव हो गए अगर वो आपसे शेयर करने बैठ गई, और अगर तुम हो सकता हो जाओ डिफेंसिव अगर वो शेयर करने बैठ गया, दोनों में अप्लाई करता है अगेन। तो I hope मैंने जितनी बातें भी करी आप लोग करें, एक दूसरे से बात करें। अगर आपको लगता है आपको प्यार नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है, तो पिक्चर देख के प्लीज़ क्लूज मत उठाएं और कहें मैं ब्रेकअप कर रही क्योंकि मूवी में इस एक्ट्रेस ने यही किया था। ना भैया मेरे लल्ला, मूवियाँ मत देखो, अपना दिमाग लगाओ। एक टाइम पे तुमने बहुत सारी चीज़ें बिल्ड करी हैं, अगर वो अब्यूजिव relationship नहीं है, इमोशनली अब्यूजिव नहीं है, किसी भी तरह से अच्छी relationship है, तो उसको उस चीज़ को तुम वापस री इन्विगरेट कर सकते हो, री इग्नाइट कर सकते हो। कोई इम्पॉसिबल चीज़ नहीं है। तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो, कॉन्ट्ररी तुम दोनों जितनी अच्छी तरह से एक दूसरे को जानते हो कोई दूसरा तीसरा नहीं जानता, तो तुम लोगों के तो और ईजी होगा करना वो। Common sense. बहुत लंबा वीडियो हो गया है, I hope इसको बहुत सारे कपल्स देखें, ठीक है। और thank you for watching. कोई भी प्रॉब्लम है आपकी, इंस्टाग्राम पे जाओ दोस्त, लिखो। इंस्टाग्राम पे जब जाओ दोस्त फॉलो भी मारना, चैनल को सब्सक्राइब करो। किसी भी तरह की प्रॉब्लम हो दोस्त, आपके लिए बैठा हूँ मैं अपना पूरा 4 सेंट देने के लिए, ठीक है। और मेहनत करते रहो अपनी ज़िंदगी में, बेहतर होते रहो। Thank you.